Hello third class kids, आज हम करेंगे lesson number 4 के शब्दार्थ Lesson number 4, वानी की चतुराई इसकी क्या करोगे आप शब्दार्थ करोगे, मैंने लिखे हैं और आपने लिखने हैं, okay First है दशा, हालत, दशा, हालत, उम्र, आयू, उम्र, आयू, योग्य, लायक, योग्य, लायक व्रिद, बूड़ा, विचित्र, अनोखी, व्याप्त, फैलना, परिशान, दुखी, विचार्वे मर्ष, सलाह करना, व्याकुल, बेचैन, चिन्तामगन फिक्र में डूबे हुए, ठीक है, फिक्र में डूबे हुए, अभी हम इसका क्या करेंगे, question answers करेंगे, ठीक है next piece पे आप क्या करोगे, question answer करोगे, ठीक है, इसके, part number 4 के question answer, बस question है, बिमार हाथी को राजाने कहां भेजा, बिमार हाथी को राजाने कहां भेजा, कहां भेजा था आप बिमार राथी को, बिमार, answer लिखोगे, बिमार हाथी को राजा ने गाउं में भेज दिया ठीक है कहां भीज दिया गाउं में भेज दिया सेकिन्ड है राजा ने गाउं वालों को क्या आदेश दिया राजा ने क्या आदेश दिया था राजा ने गाउं वालों को आदेश दिया की उसके स्वास्त का पूरा-पूरा ध्यान रखा जाए इसके स्वास्त का हाथी के स्वास्त का ठीक है उसके स्वास्त का पूरा-पूरा ध्यान रखा जाए और उसके स्वास्त की खबर रोजाना राजा को दी जाए ठीक है नमबर तरवर कोश्चन है गाउं वाले राजा की आग्या से क्यों डरने लगे? क्यों डरने लगे थे? गाउं वाले राजा की आग्या से इसलिए डरने लगे क्यों की राजा ने आग्या दी थी क्या आग्या दी थी? जो भी कोई उस हाथी के मरने का समाचार राजा को देगा तो उसे उसी समय ठीक है, इसलिए ड़ने लगे थे हैं काओं बोले, ओके, नेक्स पेज, चतुर ग्राम बासी ने हाथी की मृत्यू का समाचार किस प्रकार बताया, किस प्रकार बताया था चतुर की ग्राम बासी ने, ग्राम बासी ने कहा, महराज, आज हाथी ना बैठता है, ना खड़ा होता है, ना खड़ा होता है, ना खाना खाता है, ना जल पीता है, ना सांस छोड़ता है, ना सांस लेता है, और ज्यादा क्या कहूं, वह एक जीवित प्रानी की तरह आचर नहीं कर रहा है, ठीक है, उसके बाद, नमबर फिफ्ट कोश्चन है, चत्र ग्राम वासी ने राजा के मन को किस प्रकार जीता? ठीक है, आंसर आएगा, चत्र ग्राम वासी ने उसके बोलने की सरलता और चत्राई से राजा का मन जीता, ठीक है? यहां तक, ठीक है, यह आपके कोश्चन आंसर और Okay, thank you.